नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। Bihar में घूमने फिरने की शौक रखने वालों के लिए खुशखबरी, राजगीर जू सफारी अब बनकर तैयार हो गया है। सभी बाड़ों में अब जानवरों को भी छोड़ दिया गया है। आलम कुछ यूं है कि इस राजगीर जू सफारी में शेर, बाघ, भालू, हिरन और तेंदुआ मिलाकर करीब 260 जानवर है। मुख्यमंत्री Nitish Kumar अगर सब कुछ सही रहा तो इसी महीने इसका उद्घाटन करने वाले हैं। इसको लेकर पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग और जू सफारी प्रशासन की तरफ से जोर शोर से तैयारी भी चल रही है। एक सौ इक्यानवे हेक्टेयर जमीन पर लगभग एक सौ छिहत्तर करोड़ की लागत से जू सफारी निर्माण किया गया है। यहाँ खुले में विचरण करते जंगली जानवरों के बीच पर्यटक सुरक्षित तरीके से वाहनों से भ्रमण कर सकेंगे। वन विभाग के अधिकारियों की माने तो Central Zoo Authority of India की तरफ से हरी झंडी मिल चुकी है। यहाँ जानवरों के इलाज के लिए दक्षिण Bihar के सबसे बड़े मॉडल अस्पताल का निर्माण भी किया गया है। एक्सरे और अल्ट्रासाउंड की भी व्यवस्था की गई है। विभाग के अधिकारियों की माने तो जू सफारी में वन्य प्राणियों को प्राकृतिक वातावरण मिलता है, खुले में विचरण करते हैं, जिसके बाद अब जल्द ही इस जू सफारी को पर्यटकों के लिए भी खोल दिया जाएगा। Zoo safari central zoo authority की निगरानी में काम करता है। सीजेड की टीम की माने तो इसे मॉड्यूल जू के रूप में विकसित किया गया है। यहाँ लोग सुरक्षित तरीके से भ्रमण कर सकेंगे। वर्तमान समय की बात करें तो पटना में पर्यटकों के जू सफारी आने जाने के लिए स्पेशल टूर पैकेज भी तैयार किया जाएगा। जू सफारी के उद्घाटन के 10 से 15 दिन के अंदर टूर पैकेज तैयार कर लिया जाएगा। इससे पहले दोनों विभाग पटना से आने जाने वाले पर्यटकों की संख्या का सर्वे करेंगे। लोगों को सस्ती दर पर सैर कराने के लिए टूर पैकेज तैयार होगा। इससे पहले दोनों विभाग पटना से आने जाने वाले पर्यटकों की संख्या का आकलन भी करेंगे, जिससे कि आने वाले समय में Bihar में पर्यटन की असीम संभावनाएं बढ़ती दिखाई दे रही है। साथ ही लोग भी रोजगार से जुड़ते रहेंगे। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि बीते लंबे समय से राजगीर जू सफारी का काम जोर शोर से पूरा किया जा रहा था, ताकि पर्यटकों को राजगीर आने पर जू सफारी का आनंद दिया जा सके, जिसमें ही अब Bihar सरकार को बड़ी सफलता मिली है और बिहारवासी के साथ साथ Bihar घूमने आने वालों के लिए भी अब सफारी की सुविधा मिलने वाली है। वहीं बात अगर राजगीर जू सफारी में किस जानवर को कितना हेक्टेयर मिला, साथ ही उसकी संख्या कितनी है, इसकी करें तो शेर को 20.54 हेक्टेयर दिया गया और इसकी संख्या 7 है। वहीं बाघ को 20.50 हेक्टेयर दिया गया है और फिलहाल इसकी संख्या 2 है। वहीं तेंदुए को 20.63 हेक्टेयर एरिया मिला है और इसकी संख्या भी 2 है। भालू को 20.60 हेक्टेयर स्पेस एरिया मिला है और इसकी संख्या भी 2 है।
वहीं हिरन, चित्तल और संभार की बात करें तो इनके लिए पैंतालीस दशमलव छह दो हेक्टेयर का एरिया दिया गया है। वहीं इनकी संख्या फिलहाल 250 है। इसके साथ ही उम्मीद यही की जा रही है कि राजगीर जू सफारी बनने के बाद Bihar में पर्यटकों का आना जाना और ज्यादा बढ़ेगा। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।